तो गाइज नमस्कार, प्रणाम, एक बार फिर से आप लोग सभी का स्वागत है। मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूं साइंस का 69 नंबर प्रैक्टिस सेट, जिसमें आपको टॉप 20 क्वेश्चन बताने वाला हूं। टॉप 20 क्वेश्चन मैं बताऊंगा मेरे प्यारे मित्र, टॉप 20 क्वेश्चन बताऊंगा और ये क्वेश्चन मात्र आपको मैं 10 मिनट में बता दूंगा, है ना, क्योंकि आप लोग के पास समय नहीं है और समय को देखते हुए मैं ये टॉप 20 क्वेश्चन मैं आपको 10 मिनट में बना दूंगा। तो मेरे दोस्त आप लोग बने रहिएगा, क्लास को शुरू से अंत तक देखिएगा, ताकि ये टॉप 20 क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन में से पक्का आपके एग्जाम में 2 से 3 क्वेश्चन पक्का आने की संभावना है मेरे दोस्तों। इससे पहले हम 68 प्रैक्टिस सेट करवा दिए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारी इस क्लास को नहीं देखे हैं प्यारे मित्र, जाइए प्लेलिस्ट में साइंस का प्लेलिस्ट बना हुआ है, साइंस का स्पेशल मैंने आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट बना दिया है, जिसमें आपको सारा का सारा वीडियो मिल जाएगा। और आपके JSSC के एग्जाम में 20 क्वेश्चन मात्र आनी है, तो 20 क्वेश्चन सोच लो, इतने प्रैक्टिस सेट अगर मैं आप कर लोगे तो 20 क्वेश्चन इससे बाहर नहीं होने वाला है। लेट किस बात की, चलिए जल्दी जल्दी से हो जाइए मेरे साथ तैयार। यस जोहार मेरे साथियों, चलिए लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन क्या है देखिए, आज का पहला क्वेश्चन है मेरे प्यारे मित्र कि किस सेल का उपयोग मुख्यतः इलेक्ट्रिक अलार्म में होता है। इलेक्ट्रिक जो अलार्म होती है इसमें किस सेल का इस्तेमाल होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है डेनियल सेल, दूसरा है लेक लांसे सेल, तीसरा है शुष्क सेल, चौथा है बाल्टिक सेल। तो जो इलेक्ट्रिक अलार्म होती है इसमें लेक लांसे सेल का इस्तेमाल होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, है ना। आप लोग शुरू से अंत तक क्लास को देखिए, अगर क्लास अच्छी लग रही होगी तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आगे की क्लास की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल का बेल आइकन पे जरूर क्लिक कर लेंगे, ताकि आपको टॉप 20 क्वेश्चन जब तक आपके झारखंड सचिवालय सहायक का एग्जाम नहीं होता है तब तक आपको मिलता रहेगा। तो देर किस बात की, जल्दी जल्दी से एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए, है ना। तो और अगर साथ ही साथ आपको आंसर लगा हुआ पीडीएफ, आंसर लगा हुआ अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, आंसर लगा हुआ पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं मेरे प्यारे दोस्त, तो उसके लिए हमारे टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है EduFiber। आप टेलीग्राम पे जाइए, इसको सर्च मारिए और हमारे चैनल से क्या कर जाइए, जुड़ जाइए, जहां पर इसका आंसर लगा हुआ मिलेगा, साथ ही साथ नोट्स भी मिलेंगे कि इस क्वेश्चन से संबंधित और कितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते थे, इसका बेहतरीन नोट्स भी आपको मिल जाएगा पीडीएफ में। तो लेट किस बात की, जल्दी जल्दी से हमारे चैनल पे चले जाइए। क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर दो है कि दूध एक उदाहरण है, किसका उदाहरण है? पायस का, फॉर्म का, वायु का विलयन का या गैस का विलयन का, है ना। Milk is an example of, जल्दी से बताइए कि क्या इसका आंसर होना चाहिए। तो दूध जो होती है ना प्यारे मित्र, ये होती है आपका पायस का एग्जाम्पल, यानी कि इमल्सन का एग्जाम्पल होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है। Question number three, question number three है तारपीन का तेल निकाला जाता है, किससे निकाला जाता है? देवदार से निकाला जाता है, चीड़ से निकाला जाता है, आपको कोनी कोनीफर से निकाला जाता है या जूनिपेरस से निकाला जाता है, है ना। Turpentine oil is extracted from, किससे एक्सट्रैक्टेड होती है? तो जो तारपीन की तेल होती है ना वो चीड़ से निकाला जाता है, यानी कि पाइन से निकाली जाती है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी होगा। ठीक है, तो भाई मैंने आप लोग को एक बार बता दिया हूं कि पीडीएफ अगर प्राप्त करना है, आंसर लगा हुआ पीडीएफ, यानी कि ये जो आंसर देख रहे हैं ना आप बी नंबर, ये बी नंबर आपको रेड किया हुआ रहेगा। साथ ही साथ इस क्वेश्चन से रिलेटेड यहाँ पर बहुत ढेर सारी जानकारियां आपको दी जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार का पीडीएफ प्राप्त करना तो हमारे टेलीग्राम चैनल दिख रहा है ना यहाँ पर, देखिए ये जो EduFiber आपको दिख रहा है ना, ये जो EduFiber आपको दिख रहा है यही हमारे टेलीग्राम चैनल है। जल्दी जल्दी से टेलीग्राम पे सर्च करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार है कि मटर का मटर का मार्स रोग किसके कमी से होता है? देखिए मटर जो होते हैं ना उसमें एक बीमारी होती है जिसका नाम होता है मार्स। तो ये बीमारी जो होती है वो किसके कारण होती है ये आपसे पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है तांबा, दूसरा बोरोन, तीसरा है मैग्नीज, चौथा है जस्ता। तो मटर के पौधों में मार्स जो रोग होती है ना ये होती है मैग्नीज की वजह से, यानी ऑप्शन नंबर जो आपका सी है वो क्वेश्चन नंबर चार का एकदम करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे मित्र। तो अगर हमारी क्लास अच्छी लग रही है तो एक बार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले और आगे की क्लास को प्राप्त करने के लिए बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच, सोल्डर, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है। सोल्डर जो है वो मिश्रण है, किसका मिश्रण है? टीन एवं सीसा का, तांबा और सीसा का, तांबा और जस्ता का, चांदी और सीसा का। तो टीन जो मिश्र धातु यानी कि सोल्डर, सोल्डर के बारे में बताता है कि सोल्डर जो हो किसका मिश्र धातु है। सोल्डर जो होता है वो टीन और सीसा के मिश्र धातु होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ए होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पांच, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत क्या है, हमसे ये पूछा जा रहा है, है ना। What is the percentage of carbon dioxide in atmosphere. तो कार्बन डाइऑक्साइड की जो परसेंटेज है हमारे एटमॉस्फेयर में वो हमारा है 0.03, यानी कि ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वनस्पति घी के निर्माण में क्या प्रयोग किया जाता है, हमसे ये पूछा जा रहा है। तो वनस्पति घी के निर्माण में किसका प्रयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है ऑक्सीजन का, दूसरा ऑप्शन है हीलियम का, तीसरा है नाइट्रोजन का, चौथा है हाइड्रोजन का। तो वनस्पति घी के निर्माण में यूज होता है हाइड्रोजन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वो एकदम करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ, मानव शरीर में गुणसूत्रों के कितने जोड़े पाए जाते हैं? क्वेश्चन ये है, how many pairs of chromosome are present in the human body. तो मानव के शरीर में जो क्रोमोसोम की संख्या होती है वो तेईस होती है। इस क्वेश्चन का डी आंसर हो जाए। नेक्स्ट, बेकिंग सोडा के रूप में प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग करते हैं? सोडियम का प्रयोग करते हैं या सोडियम कार्बोनेट का प्रयोग करते हैं, सोडियम क्लोराइड का प्रयोग करते हैं या सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग। तो बेकिंग सोडा के रूप में सोडियम बाइकार्बोनेट का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या निकल के आएंगे? डी निकल के आएंगे। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है कि संपूर्ण मानव शरीर में कितनी हड्डियां पाई जाती है। देखिए हम लोग की जो बॉडी है उसमें कितनी हड्डियां पाई जाती है ये इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। How many bones are found in the entire human body. मानव शरीर में कितनी हड्डियां पाई जाती है? तो भाई बचपन में जब होते हैं तो हमारे बॉडी में जब बचपना अवस्था होती है तो हमारी बॉडी में तीन सौ छह हड्डियां होती हैं। लेकिन अडल्ट की बात करें यानी कि हम लोग अपने की बात करें तो दो सौ छह हड्डियां, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा गया है कि प्लाज्मा का मुख्य अवयव है क्या है जी? नमक है, प्रोटीन है, ग्लूकोज है या जल है, बताइए तो। तो प्लाज्मा का जो मुख्य अवयव होता है वो जल होता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर है, क्योंकि प्लाज्मा में नब्बे से लेके बानवे परसेंट जो होती है ना वो जल पाया जाता है और छः से आठ परसेंट जो होती है ना वो प्रोटीन पाया जाता है। ये जो है बानवे परसेंट ये हमारा वाटर पाई जाती है और छः से आठ परसेंट प्रोटीन पाया जाता है इन्हें, और एक से दो परसेंट जो है ना वो आपका सॉल्ट हो गया, नमक हो गया, मिनरल्स हो गया, वो पाए जाते हैं। इस बात को ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर बारह में है कि मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन ये है, आप लोग को पता है मैं साइंस का मैं साइंस का आप लोग को प्रैक्टिस सेट 69 करवा रखा हूं और इससे पहले मैं आपको 68 प्रैक्टिस सेट करवा रखा हूं। तो जिन भाई एवं बहनों ने अभी तक हमारे 68 प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं वो हमारे चैनल पे जाइएगा, हमारे चैनल का नाम है EduFiber, वहाँ पर साइंस का एक स्पेशल सा प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पर जाकर आप 68 है ना वीडियो को आप देख सकते हैं। साथ ही साथ हमारे इसी नाम से इसी नाम से टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपको Pdf में Answer सहित आपको और साथ ही साथ आपको वेल डिफाइंड नोट्स के साथ आपको मैं दे रहा हूँ, वो भी बिल्कुल Free में है मेरे दोस्त। तो जाके जल्दी जल्दी से हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग किया जाता है, हमसे ये पूछा है। पहला ऑप्शन है उत्तल दर्पण, दूसरा ऑप्शन है अवतल दर्पण, तीसरा ऑप्शन में है अवतल लेंस है, चौथा है उत्तल लेंस। तो गाड़ी के जो हेडलाइट होते हैं ना, उसमें अवतल दर्पण का इस्तेमाल होता है, यानी कि जो बी है वो एकदम करेक्ट Answer है। क्वेश्चन नंबर तेरह, वायु प्रदूषण का संकेतक किसे माना जाता है? क्वेश्चन ये है, वायु प्रदूषण का संकेतन किसे माना जाता है? पहला ऑप्शन है शैवाल, दूसरा है कवक, तीसरा है लाइकेन, चौथा है नील हरित शैवाल। यानी which is considered as an indicator of air pollution. Air pollution का इंडिकेटर किसे माना जाता है? वो मानी जाती है लाइकेन को, है ना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है एकदम करेक्ट Answer है। कहता है कि किसे भविष्य का ईंधन कहा जाता है? भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? पहला ऑप्शन है हीलियम को, दूसरा ऑप्शन है मीथेन को, तीसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन को, चौथा ऑप्शन है ऑक्सीजन को। तो भविष्य का जो ईंधन है ना, है ना, वो कहते हैं हम लोग हाइड्रोजन को है, यानी ऑप्शन नंबर जो है वो सी एकदम करेक्ट Answer है मेरे प्यारे मित्र। तो जैसे ही ये सेट प्रैक्टिस खत्म होगी, आपको जो मैं प्रैक्टिस सेट 69 करवा रहा हूँ, जैसे ही ये कंप्लीट होगा आप लोग अपना अपना स्कोर है ना, अपना अपना स्कोर कमेंट करके जरूर बताइएगा कि 20 क्वेश्चन का ये प्रैक्टिस सेट में आपका स्कोर क्या है। अगर आपका स्कोर 18 प्लस आ रहा है तो समझ जाइए 18 आ रहा है, 17 प्लस आ रहा है, है ना, तो आप समझ जाइए कि आपकी साइंस की बहुत अच्छा तैयारी हो चुकी है, बस आपको एग्जाम देने की जरूरत है। क्वेश्चन नंबर 15 है कि क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है? पहला ऑप्शन है सोडियम, दूसरा है मैग्नीज, तीसरा है आपको मैग्नीशियम और चौथा है नाइट्रोजन। तो क्लोरोफिल में जो तत्व पाई जाती है उसका नाम होता है मैग्नीशियम, यानी कि सी जो है वो एकदम करेक्ट Answer है। क्वेश्चन नंबर 16, पॉलीथीन इनमें से किसको पॉलीमराइज करके बनाता है? पॉलीथीन जो होता है इनमें से किसे, है ना, इनमें से किसको पॉलीमराइज करके बनता है भाई? वो बनता है, पहला ऑप्शन में है कि सी टू एच फोर के, C two H two, C two H six और सी थ्री एच सिक्स। तो इसका जो राइट Answer है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, पानी को साफ करने के लिए, ठीक है, का प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है आपको ये बताना है। पहला ऑप्शन है मीठा सोडा का, ब्लीचिंग पाउडर का, पिक लाइम का, स्लैक्ड लाइम का। तो पानी को साफ करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं ब्लीचिंग पाउडर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, आपसे ये पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है शैवाल, दूसरा ऑप्शन है कवक, तीसरा ऑप्शन है जीवाणु और चौथा ऑप्शन है विषाणु। यानी कि what is studied in phycology. Phycology में हम लोग स्टडी करते हैं एल्गी के बारे में, यानी कि शैवाल के बारे में, तो राइट आंसर ए हो जाए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा कौन सा है जी? हल्दी का कौन से हिस्से को हम लोग खाते हैं, ये हमसे पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है जड़, दूसरा ऑप्शन है प्रकंद, तीसरा ऑप्शन है फल, चौथा है कंद। तो हल्दी का हम लोग कौन से पार्ट को खाते हैं, तो वो खाते हैं हम लोग तना को, और तना को बोला जाता है प्रकंद, यानी कि ऑप्शन नंबर हम लोग बी बोल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, वायु में प्रकाश का किस वेग, वायु में प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है, किसका वेग सर्वाधिक होता है? लाल रंग के, के लिए होता है, बैंगनी रंग के लिए होता है, नीले रंग के लिए होता है, या सभी रंगों के लिए समान होता है? नहीं जी, वायु में लाल रंग के प्रकाश का जो वेग होता है वो सर्वाधिक होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वो एकदम बिल्कुल सही आंसर है। तो मेरे प्यारे मित्र जल्दी से बताओ, 69 नंबर प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो चुका है, है ना, कंप्लीट हो चुका है। आप लोग का स्कोर क्या है जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताइए। आप 20 क्वेश्चन की इस प्रैक्टिस सेट में आपका नंबर कितना आ रहा है कमेंट करके जरूर से बताइए मेरे दोस्त। और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को एक बार क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें, और अगर क्लास अच्छी लग रहा है तो शेयर जरूर करें मेरे दोस्त, और कमेंट करके हमें जरूर बताइए कि आज की क्लास कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो एक बार जरूर से जरूर लाइक करें। थैंक यू मेरे दोस्त, थैंक यू, बाय बाय।